आइए स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन जो कि है हमारा question number 6। What is an electric motor? Explain the working principle of a DC motor. आपको ये बात पता है ना कि इलेक्ट्रिक मोटर और इलेक्ट्रिकल जनरेटर में क्या फ़र्क है, कि इलेक्ट्रिक मोटर हमारे पास जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रही होती है, हम उसको electrical energy as an input देते हैं और जिसके बदले हमें कोई ना कोई मैकेनिकल एनर्जी मिल रही होती है। और हमने इस इलेक्ट्रिकल मोटर की बात अपने चैप्टर पढ़ते हुए की थी, जिसमें हमने देखा था कि जब हम उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हैं उस वाटर मोटर को, तो हमारे पास जो वाटर है हमारे फ्लोर से सीलिंग तक जाता है, हमारे पास ऊपर जो टंकियाँ होती हैं उसमें। अब इसमें करना क्या है, आपने सबसे पहले डीसी मोटर को एक्सप्लेन कर देना है कि it converts electrical energy into mechanical energy. उसके बाद है हमारे पास इसका प्रिंसिपल। इसका प्रिंसिपल हमारे पास क्या है कि when a current carrying coil plays in a magnetic field, जिसमें हमने अपना लास्ट क्वेश्चन ही पढ़ा था कि it experiences a torque, torque की वजह से उसके अंदर हमारे पास शाफ्ट रोटेट करती है। सेम इसकी कंस्ट्रक्शन वही है कि हमारे पास आर्मेचर है, आर्मेचर को हमने मैग्नेट के दरमियान प्लेस किया और उसको बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया। बैटरी के साथ कनेक्ट करने से हमारे पास रोटेशन होती है, लेकिन इसमें जो चीज़ चेंज है वो है हमारे पास ब्रशेज और कम्यूटेटर। होता क्या है कि हमारे पास जो आप देख सकते हैं लेफ्ट, अ, साइड वाला आर्मेचर का पार्ट है वो हमारे पास negative terminal of the battery के साथ कनेक्ट है, जबकि राइट वाला positive terminal of the battery के साथ कनेक्ट है। और जब इनके ऊपर force लगती है ना, तो जब ये 90 डिग्री पे पहुंचते हैं तो इनका कनेक्शन ना इन वायर्स के साथ, बैटरी की वायर्स के साथ बिल्कुल ना डिसकनेक्ट हो जाता है। लेकिन due to moment of inertia हमारे पास होता क्या है कि वो चीज़ उसको ना it tends to maintain its motion. जब वो अपनी मोशन को मेंटेन करने की कोशिश करती हैं तो हमारे पास, अ, कम्यूटेटर जो है ना अपना राइट वाला लेफ्ट के साथ कनेक्ट हो जाता है और, अ, लेफ्ट वाला राइट के साथ, जिसकी वजह से होता है कि इनकी डायरेक्शन रिवर्स हो जाती है और वो अपनी मोशन को कंटिन्यू रखते हैं। तो यही इसका क्वेश्चन भी आता है अक्सर पे-, पेपर में कि हमारे पास जो, अ, coil रोटेट हो रहा होता है वो अपनी मोशन को कंटिन्यू कैसे रख पा रहा होता है। तो वो ऐसे ही रख पा रहा होता है कि आफ्टर सम टाइम, अ, हमारे पास जो कम्यूटेटर है वो करंट की पोलैरिटीज़ को चेंज कर देता है, जिसकी वजह से कं-, हमारे पास रोटेशन कंटिन्यू रहती है और इसके अंदर किसी भी किस्म का गैप नहीं आता।